देखिए यहाँ पर पूछ रहा है कि एक्स और वाई और जेड का वैल्यू क्या होगा। तो एक्स वाई जेड का जो वैल्यू है ये अगर निकाल लेते हैं तो जो भी equation three x four x five x जो भी दिया होगा वो तो निकल ही जाए। तो जब भी आपकी इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाए तो आपको क्या करना है, जो नीचे वाला दिया गया है यानी कि सात और नौ, इसको हम भाग देंगे ऊपर वाले से, यानी कि उनतीस से इसको भाग देंगे। तो कितने बार में जाएगा, तो पहले तो आपको दो बार में जाएगा और यहाँ पर बचेगा अंठावन और यहाँ पर आपका क्या बच जाएगा इक्कीस। तो जब हम पहली बार भाग देंगे तो वो हमारा सबसे ऊपर वाले का वैल्यू होगा, यानी कि सबसे ऊपर वाला कौन है, सबसे ऊपर में सबसे ऊपर में कौन है, एक्स है। तो दो किसका वैल्यू हो जाएगा, एक्स का, यानी कि एक्स बराबर हमारा कितना आ गया, दो आ गया। अब देखिए यहाँ पर हमारा क्या आया है, ये जो हमारा बच के आया है कितना आया है, इक्कीस आया है। तो देखिए इक्कीस को हम क्या करते हैं कि यहाँ पर तो एक है तो हम एक से भाग देते हैं, अगर यहाँ पर दो रहता है तो दो से भाग देते हैं, अगर यहाँ पर आपका जो ऊपर वाला है पहला स्टेप में जो है यहाँ पर अगर कुछ भी रहता है तो उससे भाग देते हैं। तो इक्कीस को हम एक से भाग देंगे तो कितना आएगा, इक्कीस या इक्कीस ही आएगा। तो इसको इक्कीस ही छोड़ देते हैं और इक्कीस को हम इक्कीस से हम भाग देते हैं ऊपर वाले यानी कि उनतीस को, तो इक्कीस से हम भाग देते हैं उनतीस को, तो यहाँ पर कितने बार में कटेगा, एक बार में। तो यहाँ पर इक्कीस और यहाँ पर आपका आठ आ जाएगा। अब जैसा कि मैंने बताया कि ये किसका आ गया, ये दूसरे वाले का, यानी कि दूसरा वाला कौन है, वाई है, तो ये आ गया आपका वाई का। हमने इस 21 को किससे भाग दिया था, एक से। अब हम इस आठ को, ये जो हमारा आठ है इसको किससे भाग देंगे, तो दो से। तो आठ को हम जब दो से भाग देंगे तो यहाँ पर क्या बचेगा, चार। अब हम चार, चार को जो है हमें चार, चार से किस में भाग देना होगा, तो इसके ऊपर वाले यानी कि इक्कीस को, तो यहाँ पर इक्कीस हो जाता है, तो चार पच्चे बीस, यहाँ पर बीस और यहाँ पर रिमाइंडर कितना बचता है यानी कि शेष कितना बचता है, एक बचता है। तो ये हमारा किसका वैल्यू आ गया, यहाँ पर पाँच आया जो किसका वैल्यू आ गया, जेड का। तो यहाँ पर तीनों का वैल्यू आ गया, एक्स बराबर दो, वाई बराबर एक और पाँच बराबर क्या हो जाएगा, जेड। एक बार एक बार और समझिए, पहले क्या करना है कि ऊपर वाले से नीचे वाले को भाग देना, यानी कि उनतीस से हम सात नौ को इसको हम भाग देंगे। पहली बार में जब भाग देंगे तो जो बचेगा यानी कि उनतीस गुने दो होगा, तो यहाँ पर हो जाएगा अंठावन और यहाँ पर हमारा क्या बचेगा एक और यहाँ पर मतलब यहाँ पर आपका बचेगा दो, इक्कीस बचा। अब देखिए ये जो दो हुआ ये ऊपर वाले का मान हो गया, यानी कि ऊपर में कौन सा है, सबसे पहले कौन सा है, एक्स, तो एक्स का मान हो गया। अब हम इक्कीस, इक्कीस, इक्कीस को किससे भाग देंगे, तो इक्कीस को जो एक्स के बगल में है, एक्स को किससे जोड़ रहे हैं, तो वन बाई वाई जो भी इतना है, यानी कि ऊपर में जो है एक्स के बगल में एक है, तो हम एक से भाग देंगे। तो यहाँ पर हमारा क्या आता है, इक्कीस आता है। अब हम इक्कीस से किस में भाग देंगे, तो इक्कीस से हम भाग देंगे, ये जो पहले वाला था, जब हम पहले जो हम जिससे भाग दिलवाए थे उसमें हम इक्कीस से भाग देंगे, यानी कि उनतीस। ये कितने बार में कटेगा, तो एक बार में, तो आ जाएगा आपका इक्कीस और यहाँ पर बचेगा आपका आठ है। तो ये आपका जो आया ये किसका वैल्यू आया, एक जो आया ये आपका दूसरे वाले का वैल्यू आ गया। जैस जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं कि दूसरा वाला क्या है, वाई है, और तीसरा वाला क्या है, जेड है। तो देखिए अब हम वाई के बगल में क्या है, वाई के बगल में है दो, तो जो आठ बचा है इस इसको हम दो से भाग देते हैं तो यहाँ पर क्या आ जाता है, चार, और चार से किस में भाग देंगे, तो चार से जब हम पहले इससे पहले यानी कि इससे पहले हम किस किससे भाग दिलवाए थे, तो इक्कीस से, यानी कि चार को हम इक्कीस में भाग देंगे, तो ये कितने बार में कटेगा, पाँच, यहाँ बीस आ गया और यहाँ बचा एक, तो हमारा ये हमारा तीसरा स्टेप हुआ। तो ये किसका वैल्यू आ गया, ये हमारा जेड का आ गया। पहले पहले किसका आएगा, तो पहले यहाँ पर देख सकते हैं पहले हमारा एक्स का आएगा, फिर वाई का आएगा और फिर जेड आएगा, यानी कि ऊपर से नीचे की तरफ चलते हैं।
ऊपर ये है, फिर दूसरा ये है और तीसरा ये।